दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, अभी हाल ही में कादर खान जी का निधन हो गया है। ये बातें तो अब सबको पता चल गई हैं, लेकिन आपको बता दें कि कादर खान का जो अंतिम संस्कार है, यानी जो उन्हें दफन किया जाएगा, वो इंडिया में नहीं बल्कि उन्हें कनाडा में ही दफन किया जाएगा। अब ये बड़ा सवाल उठता है कि आखिर कादर खान जी को इंडिया में क्यों नहीं लाया जा रहा और इंडिया में उन्हें दफनाया क्यों नहीं जा रहा? क्या कनाडा वाले लाने नहीं दे रहे हैं? बहुत सारे ऐसे सवाल हैं। तो आइए आपको फटाफट से ये बिल्कुल ताजा अपडेट बताते हैं कि आखिर कादर खान का अंतिम संस्कार कनाडा में क्यों किया जा रहा है और कादर खान जी को इंडिया में क्यों नहीं लाया जा रहा। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें। साथ ही आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन दबा दें ताकि आप इस तरह की ताजा अपडेट सबसे पहले पा सकें। दोस्तों, साल 2019 का पहला दिन बॉलीवुड के लिए बुरी खबर लेकर आया। बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता कादर खान का नए साल वाले दिन ही निधन हो गया। उन्होंने कनाडा के अस्पताल में अपनी अंतिम सांसें ली। उनके बेटे सरफराज ने खुद उनके निधन की खबर की पुष्टि की। बता दें कि पिछले कुछ दिनों से कादर खान की हालत नाजुक चल रही थी और वो कनाडा के एक अस्पताल में भर्ती थे। उन्हें सांस लेने में तकलीफ के बाद बाईपेप वेंटिलेटर पर रखा गया था। वे पिछले कुछ वर्षों से अपने बेटे बहू के साथ कनाडा में रह रहे थे। आपको बता दें, कादर खान ने 250 से ज्यादा फिल्मों के डायलॉग लिखे हैं। कादर खान का जैसे ही निधन हुआ, वैसे ही पूरा बॉलीवुड शौक में डूब गया। PM modi से लेकर बड़े बड़े दिग्गज कलाकारों ने ट्वीट करके अपना दुख व्यक्त किया। तो आइए अब आपको बता देते हैं कि कादर खान का अंतिम संस्कार यानी कि उन्हें दफनाने का काम आखिर कनाडा में ही क्यों किया जाएगा, उन्हें इंडिया क्यों नहीं लाया जा रहा, क्या कनाडा की सरकार रोक रही है? तो आपको बता दें, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, कादर खान के शरीर को इंडिया लाया जा सकता है। लेकिन आपको बता दें, कादर खान के जो बेटे हैं और जो उनका परिवार है वो कई सालों से कनाडा में ही रहता है और कई सालों से उनका परिवार कनाडा में ही पूरी तरीके से सेटल हो गया है। बस यही एक छोटी सी बात है जिसकी वजह से उनका अंतिम संस्कार यानी कि उन्हें दफनाने का काम और जो बाकी रस्में हैं वो कनाडा में ही की जाएंगी। उनके बेटे सरफराज ने खुद इस बात को बताया कि उनका जो अंतिम संस्कार है वो कनाडा में किया जाएगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें। रोजाना की ताजा खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो बेल का आइकन जरूर दबाएं। Thanks for watching.